दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Margdarshan For Civil Services में। मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज मार्गदर्शन सामान्य विज्ञान में हम देखेंगे तरंग गति एवं ध्वनि से संबंधित प्रमुख अवधारणाएं और उनसे संबंधित प्रश्न। तो आइए शुरू करते हैं। पहले है तरंग गति। तरंग क्या है? तरंग एक प्रकार का विक्षोभ होता है जिसके द्वारा ऊर्जा एक स्थान से दूसरे स्थान तक संचरित होती है। अर्थात तरंग तरंग एक प्रकार का विक्षोभ या डिस्टर्बेंस है जिसके द्वारा ऊर्जा एक स्थान से दूसरे स्थान को संचरित होती है। तरंगों के प्रकार, तरंगे कितने प्रकार की होती हैं? तरंगे दो प्रकार की होती हैं। पहला है यांत्रिक तरंगे। यांत्रिक तरंगे जिनके चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। याद रखिएगा, यांत्रिक तरंगे वे हैं जिनके चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। और दूसरा है विद्युत चुंबकीय तरंगे। दूसरा विद्युत चुंबकीय तरंगे हुए, ये वे तरंगे हैं जिनके संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ये निर्वात में भी चल सकती हैं। तो तरंगे विक्षोभ होती हैं जिसके द्वारा ऊर्जा का एक स्थान से दूसरे स्थान तक संचरण होता है। ये दो प्रकार की होती हैं, यांत्रिक तरंगे और विद्युत चुंबकीय तरंगे। यांत्रिक तरंगों को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, जबकि विद्युत चुंबकीय तरंगों के चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ये निर्वात में भी चल सकती हैं। अब आइए देखते हैं यांत्रिक तरंगे। यांत्रिक तरंगे वे तरंगे हैं जिन्हें चलने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, वे यांत्रिक तरंगे कहलाती हैं। जैसे यदि कोई कण अपनी स्थिति की पुनरावृत्ति करता है तो इसे कंपन करते, कंपन कहते हैं। यदि कोई कण अपनी स्थिति की पुनरावृत्ति करता है तो इसे कंपन कहते हैं। यांत्रिक तरंगे माध्यम के कणों के कंपन के द्वारा आगे बढ़ती हैं। इंपॉर्टेंट है, यांत्रिक तरंगों को चलने के लिए माध्यम की जरूरत पड़ती है, लेकिन यांत्रिक तरंगे माध्यम के कणों के कंपन के द्वारा आगे बढ़ती हैं। ये दो प्रकार की होती हैं। जो यांत्रिक तरंगे हैं ये दो प्रकार की हैं, अनुप्रस्थ तरंगे और अनुदैर्ध्य तरंगे। अनुप्रस्थ तरंगों में ये होता है कि यदि तरंग में माध्यम के कणों का कंपन तरंग गति की दिशा के लंबवत हो, लंबवत का मतलब ये कि जब तरंग में माध्यम के कणों का कंपन तरंग की गति की दिशा से 90 डिग्री सेंटीग्रेड पे हो, 90 डिग्री कोण पे हो, तो ये तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे कहलाती हैं। और अनुदैर्ध्य तरंगे वे हैं जिनमें माध्यम के कणों का कंपन तरंग के चलने की दिशा में होता है, यानी कि तरंग के चलने के साथ-साथ। और ये है जो अनुप्रस्थ तरंगे हैं, अनुप्रस्थ तरंगे, ये तरंगे श्रृंग और गर्त के रूप में आगे बढ़ती हैं। अनुप्रस्थ तरंगे श्रृंग और गर्त के रूप में आगे बढ़ते हैं। जैसे अगर जो इसको श्रृंग, इसको इस तरह से माध्यम माना जाए, इस तरह से, तो जो ऊपर का भाग है ये श्रृंग और नीचे की गर्त कही जाती है। दूसरा ये है कि अनुप्रस्थ तरंगों में जो गति की दिशा होती है वे माध्यम के कणों के समानांतर होती है। अनुदैर्ध्य तरंगे कहलाती हैं। जैसे ध्वनि तरंगे हैं, स्प्रिंग में उत्पन्न तरंगे हैं, ये तरंगे संपीड़न और विरलन के रूप में आगे बढ़ती हैं। संपीड़न और विरलन का मतलब ये कि जहाँ पे इनका जो आवृत्ति होती है ये घनी होती है, उसको संपीड़न कहते हैं, और आवृत्ति जहाँ पर विरल होती है उसको विरलन कहते हैं। जो अनुप्रस्थ तरंग अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं, इन इन तरंगों की गति सर्वाधिक ठोस में होती है और सबसे कम गैस में होती है। तो आइए अब देखते हैं विद्युत चुंबकीय तरंगें क्या हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगें यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, वे तरंगें जिन्हें चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ये निर्वात में भी चल सकती हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगें कहलाती हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगें ऊर्जा कणों के कंपन के द्वारा आगे बढ़ती हैं। इंपॉर्टेंट है, विद्युत चुंबकीय तरंगें ऊर्जा कणों के कंपन के द्वारा आगे बढ़ती हैं और इनका वेग हमेशा प्रकाश के वेग के बराबर होता है। जो विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं, ये तरंगें अनुप्रस्थ तरंगों के समान होती हैं और लंबवत चलती हैं। तो इसमें आइए देखते हैं तरंगे तरंग दैर्ध्य का घटता क्रम कैसे होता है। जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं उनका जो स्तरीकरण है इस प्रकार से देखा जा सकता है। जो आवृत्ति है, पहले आवृत्ति के आधार पे बड़े से छोटे के क्रम में हम चलते हैं। सर्वाधिक आवृत्ति होती है गामा तरंगों की, जिसकी खोज हेनरी बेकरल ने अठारह सौ छियानवे में की थी। दूसरे स्थान पे हैं एक्सरे के, एक्सरे, इनकी खोज रोंटजन ने की थी। तीसरे स्थान पे पराबैंगनी किरणें होती हैं, रिटजर ने इनकी खोज की थी। प्रकाश तरंगे हैं या दृश्य प्रकाश तरंगे, इनकी खोज न्यूटन ने की थी। अवरक्त विकिरण, अवरक्त विकिरण की खोज हर्शेल ने की थी और अवरक्त विकिरण का प्रयोग रिमोट कंट्रोल में किया जाता है। छठे स्थान पे हैं लघु रेडियो तरंगे, जिनकी खोज हर्ट्ज ने की थी। और सातवें पे दीर्घ रेडियो तरंगे, जिनकी खोज मार्कोनी ने की थी, इनको रेडियो तरंगे भी कहते हैं। तो गामा किरणों का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, जबकि दीर्घ रेडियो तरंगों का तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होता है। इसी प्रकार गामा किरणों की आवृत्ति सर्वाधिक होती है और दीर्घ रेडियो तरंगों की आवृत्ति सबसे कम होती है। अब आइए देखते हैं तरंग गति। तरंग गति आयाम, तरंग गति में आयाम क्या है? एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड किसी तरंग का अपनी माध्य स्थिति से मध्य मध्यतम विचलन आयाम कहलाता है, महत्तम विचलन। जो तरंग गति होती है इसमें एक शब्द शब्द आता है आयाम, एम्पलीट्यूड। किसी तरंग का अपनी माध्य स्थिति से महत्तम विचलन आयाम कहलाता है। इसे स्मॉल ए से व्यक्त करते हैं और इसकी इकाई मीटर होती है। जैसे कोई कण है वो अपनी जो माध्य स्थिति से अधिकतम विचलन, जो महत्तम विचलन होता है वो आयाम उसे कहते हैं, इसका मात्रक मीटर होता है। आवर्तकाल, आवर्तकाल या टाइम पीरियड क्या है? तरंग द्वारा एक कंपन करने में लगे समय को आवर्तकाल कहा जाता है। इसे कैपिटल टी से व्यक्त करते हैं। इसकी इकाई सेकेंड होती है। आवर्तकाल है तरंग द्वारा एक कंपन करने में लगा हुआ समय।
सरल लोलक का आवर्तकाल हम लोग शुरू से पढ़ते आ रहे हैं नाइन से ही। सरल लोलक का आवर्तकाल टी बराबर टू पाई कड़ी में एल बाई जी, जहाँ एल सरल लोलक की लंबाई और स्मॉल जी गुरुत्वीय त्वरण है, जिसका मान 9.8 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। इसमें सरल लोलक में कई बार प्रश्न आता है कि लोलक की लंबाई यानी एल बढ़ने पर टी का मान, टी के मान पे क्या प्रभाव पड़ेगा, तो एल बढ़ने पर टी का मान बढ़ जाएगा और जो लोलक का, लोलक की लंबाई है उसके घटने पे आवर्तकाल घट जाएगा। यही कारण है, इम्पॉर्टेंट है, इसी कारण से जो गर्मियों में पेंडुलम घड़ियाँ होती हैं ये सुस्त पड़ जाती हैं, क्योंकि सरल लोलक की लंबाई बढ़ जाती है, जिससे उनका आवर्तकाल बढ़ जाता है। आवर्तकाल बढ़ने से ये घड़ियाँ सुस्त हो जाती हैं। अगला है आवृत्ति क्या है, फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी एक सेकेंड में किए गए कंपनों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। आवृत्ति को स्मॉल एन से व्यक्त करते हैं। इसकी इकाई कंपन प्रति सेकंड या हर्ट्ज होती है। जैसे यदि कोई कण एक सेकंड में दस कंपन करता है तो उसकी आवृत्ति n is equal to ten, यानी कि एक सेकंड में दस कंपन तो उसकी आवृत्ति दस हुई। और आवर्तकाल इसका विलोम या व्युत्क्रमानुपाती होता है। आवर्तकाल t बराबर वन बाई एन, यानी कि उसका आवर्तकाल एक बटे एक बटे दस सेकंड होता है। आवृत्ति बराबर एक बटे आवर्तकाल, यानी कि आवृत्ति आवर्तकाल के व्युत्क्रमानुपाती होती है। N is equal to one by T. जैसे एक प्रश्न हम लोग देखते हैं, एक कण का आवर्तकाल two into ten to the power minus five second है, इसकी आवृत्ति ज्ञात कीजिए। तो आवृत्ति टी, टी कैपिटल टी आवर्तकाल two into ten to the power minus five है, तो आवृत्ति one by two into ten to the power minus five बराबर पाँच गुणे दस के दस पे फोर हर्ट्ज हो जाएगा। पाँच गुणे दस पे फोर हर्ट्ज। तो इसको आप लोग देख लीजिएगा, कभी प्रश्न ये आ सकता है। तरंग दैर्घ्य क्या है? तरंग दैर्घ्य वेवलेंथ, तरंग द्वारा एक कंपन करने में चली गई दूरी तरंग दैर्घ्य कहलाती है, अथवा दो लगातार श्रृंगों या दो लगातार गर्तों के बीच की दूरी तरंग दैर्घ्य कहलाती है। इसे लेमडा से व्यक्त करते हैं। इसकी इकाई मीटर होती है। एक कंपन करने में चली गई दूरी बराबर लेमडा होती है और एन सेकेंड में चली गई दूरी एन लेमडा होती है। एन कंपन करने में लगा हुआ समय एक सेकेंड अगर जो है तो चाल v बराबर एन लेमडा बाई वन बराबर जो तरंग की चाल है v is equal to N lambda, मतलब आवृत्ति गुणे तरंग दैर्घ्य। अब तरंग दैर्घ्य ज्ञात करने के लिए तरंग दैर्घ्य ज्ञात करने के लिए हम चाल में आवृत्ति से भाग कर देते हैं तो हमको तरंग दैर्घ्य प्राप्त हो जाती है।
अगला प्रश्न, अगला ये है ध्वनि। अगला जो हम लोग देखेंगे ध्वनि। ध्वनि किसे कहते हैं? ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य प्रकृति की यांत्रिक तरंगे होती हैं। इनका वेग हवा में 332 मीटर प्रति सेकंड, पानी में 1500 मीटर प्रति सेकंड और लोहे में 5000 मीटर प्रति सेकंड होता है। ध्वनि तरंगे तीन प्रकार की होती हैं, श्रव्य तरंगे, अवश्रव्य तरंगे और पराश्रव्य तरंगे। श्रव्य तरंगे ये हैं जिनकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक होती है। श्रव्य तरंगों की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक होती है। मनुष्य का कान सिर्फ इन्हीं ध्वनि तरंगों को सुन सकता है, यानी कि मनुष्य की जो श्रवण क्षमता है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक है। अवश्रव्य तरंगे क्या हैं? अवश्रव्य तरंगे अवश्रव्य तरंगे वे तरंगे हैं जिनकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से कम होती है। अवश्रव्य ध्वनि तरंगे कहलाती हैं। इन तरंगों को हाथी और व्हेल तो सुन सकते हैं, लेकिन ये मनुष्य की श्रवण क्षमता से बाहर है। इतने कम ध्वनि की तरंगे मनुष्य नहीं सुन सकता है। अगला है पराश्रव्य तरंगे। पराश्रव्य तरंगे या अल्ट्रासोनिक वेव्स वे ध्वनि तरंगे जिनकी आवृत्ति बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होती है, पराश्रव्य तरंगे कहलाती हैं। मनुष्य का का, कान जो है इन तरंगों को सुनने के लिए संवेदनशील नहीं है, अर्थात मनुष्य का कान इन्हें नहीं सुन सकता, परंतु कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ आदि इन्हें सुन सकते हैं। पराश्रव्य तरंगों पे ही एक कॉन्सेप्ट है सोनार का, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। इसमें पराश्रव्य तरंगों का ही प्रयोग होता है। इसमें किसी वस्तु की स्थिति का पता लगाया जाता है, जैसे जो अधिक दूरी पे है पनडुब्बी और जहाज़ों में सोनार का प्रयोग किया जाता है। गूंज क्या है? गूंज यानी कि इको। ध्वनि का किसी सतह से टकराकर वापस आना ध्वनि का परावर्तन कहलाता है, लेकिन परावर्तित ध्वनि जब सुनाई देती है तो इसे गूंज कहते हैं। परावर्तित ध्वनि सुनाई देने के लिए ध्वनि स्रोत तथा परावर्तक तल के बीच की दूरी कम से कम सत्रह मीटर होनी आवश्यक है। जैसे कोई हम लोग कोई ध्वनि बचपन में करते थे तो वही चीज़ हमें लौट के उसका वापस सुनाई देता था। तो इसमें यह है कि जो ध्वनि स्रोत है, हम जहाँ से बोलते हैं, और परावर्तक तल जो होता है उसके बीच की दूरी कम से कम सत्रह मीटर आवश्यक है, क्योंकि मनुष्य के कान की क्षमता होती है वह केवल वही ध्वनियों को सुन पाता है जिनके बीच समयान समयांतराल पॉइंट वन सेकेंड यानी वन बाई टेन सेकेंड से ज़्यादा होता है। इससे कम समयांतराल में कोई ध्वनि सुनाई देती हो तो वह कही हुई ध्वनि पहली ध्वनि से मिल जाती है तथा उसका अंतर पता नहीं चल पाता है। तो ध्वनि तथा ध्वनि स्रोत ध्वनि स्रोत और परावर्तक तल के बीच कम से कम सत्रह मीटर दूरी होनी आवश्यक है और समयांतराल पॉइंट वन सेकेंड से ज़्यादा हो तभी वह ध्वनि सुनाई देती है दोबारा। लेकिन अगर दूरी सत्रह मीटर से अधिक है तो प्रथम ध्वनि और परावर्तित ध्वनि में समयांतराल एक बटे दस सेकेंड से अधिक हो जाएगा और वह ध्वनि सुनाई देने लगती है, फिर उसी को इको या गूंज कहते हैं।
ध्वनि में एक कॉन्सेप्ट आता है डॉपलर प्रभाव। अधिक आवृत्ति वाली जो ध्वनियाँ हैं पतली या तीखी सुनाई देती हैं और कम आवृत्ति वाली ध्वनि मोटी सुनाई देती है। ध्वनि के इस अंतर को ध्वनि का तारत्व कहते हैं। ध्वनि का तारत्व उसके आवृत्ति पर निर्भर करता है। जिन ध्वनियों की आवृत्ति कम होती है वे ध्वनियाँ मोटी सुनाई देती हैं और जिन ध्वनियों की आवृत्ति अधिक होती है वे पतली। ध्वनि के इस गुण को तारत्व या पिच कहते हैं। डॉपलर प्रभाव के अनुसार ध्वनि स्रोत तथा श्रोता के मध्य सापेक्षिक गति के कारण श्रोता को ध्वनि कभी तीखी यानी कि अधिक आवृत्ति वाली सुनाई देती है और कभी मोटी यानी कि कम आवृत्ति वाली सुनाई देती है। ध्वनि की आवृत्ति में आए अंतर को डॉपलर प्रभाव कहते हैं। डॉपलर प्रभाव ध्वनि की आवृत्ति में अंतर का अध्ययन करता है। जब ध्वनि स्रोत तथा श्रोता के मध्य दूरी घटती है तो आवृत्ति बढ़ जाती है। हम लोग शुरू से ही देखते आ रहे हैं कि जब कोई हमें पास से बुलाता है तो आवृत्ति बढ़ जाती है। जैसे जब स्रोत तथा श्रोता के मध्य दूरी घटती है तो आवृत्ति बढ़ जाती है, ध्वनि तीखी सुनाई देती है। लेकिन जब ध्वनि स्रोत तथा श्रोता के मध्य की दूरी बढ़ती है तो आवृत्ति घट जाती है और ध्वनि मोटी सुनाई देने लगती है। डॉपलर प्रभाव के अनुसार तारों के बारे में यह जानकारी की जा सकती है कि वे पृथ्वी से दूर जा रहे हैं या वापस आ रहे हैं। यदि तारा पृथ्वी से दूर जा रहा हो तो उसकी आवृत्ति घट जाएगी और वह लाल रंग का दिखाई देगा। इम्पॉर्टेंट है, यदि तारा पृथ्वी से दूर जा रहा है तो उसकी आवृत्ति घट जाएगी और वह लाल रंग का दिखाई देगा, यानी कि आवृत्ति घट रही हो। इसे रेड शिफ्ट कहते हैं। लेकिन अगर तारा पृथ्वी के पास आ रहा हो तो उसकी आवृत्ति बढ़ जाएगी और वह बैंगनी रंग का दिखाई देने लगेगा, इसे वायलेट शिफ्ट कहते हैं। सा रे गा मा पा धा नी, ये जो ध्वनि के सात सुर हैं इसमें नी की आवृत्ति सर्वाधिक होती है और सा की आवृत्ति सबसे कम। इसीलिए जब हम पियानो पे ये या हारमोनियम पे ये ध्वनि बजाते हैं तो सा की आवृत्ति कम होती है, इसलिए उसकी ध्वनि मोटी सुनाई देती है और नी की आवृत्ति सबसे अधिक है तो वो ध्वनि पतली सुनाई देती है। मैक संख्या क्या है? Mach, M A C H, Mach number. यदि किसी पिंड के गति की तुलना ध्वनि की गति के साथ की जाए तो पिंड की गति और ध्वनि की गति के अनुपात से प्राप्त होने वाली संख्या मैक संख्या कहते हैं। मैक संख्या बराबर पिंड की गति बटे ध्वनि की गति। यदि किसी पिंड की मैक संख्या मतलब एक से अधिक होती है तो सबसोनिक कहते हैं। यदि मैं मैक संख्या एक से अधिक और पाँच से कम है तो सुपरसोनिक कहते हैं, और यदि मैक संख्या पाँच से अधिक है तो उस गति को हाइपरसोनिक कहते हैं। तो आइए, इम्पॉर्टेंट है, यदि किसी पिंड की मैक संख्या एक से कम हो तो उस ध्वनि को सबसोनिक कहते हैं, उस गति को सबसोनिक कहते हैं। यदि मैक संख्या एक से अधिक और पाँच से कम हो तो उसकी गति को सुपरसोनिक कहते हैं।
सुपरसोनिक एक से अधिक और पाँच से कम, और यदि मैक संख्या पाँच से अधिक है तो इस गति को हाइपरसोनिक कहते हैं। आपको बताना है, अगर जो आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको बताना है ब्रह्मोस क्या है, सबसोनिक, सुपरसोनिक या हाइपरसोनिक मिसाइल, इसमें से क्या है। अब आइए देख लेते हैं ध्वनि का माध्यमों का प्रभाव, ध्वनि पर क्या प्रभाव पड़ता है। किसी माध्यम में ध्वनि का वेग ताप बढ़ाने पर बढ़ता है और ताप घटाने पर घटता है। इम्पॉर्टेंट है, कभी भी पूछा जा सकता है, कई बार पूछा भी है कि किसी माध्यम में ध्वनि के वेग पर ताप बढ़ाने से क्या प्रभाव पड़ता है, तो ध्वनि का वेग ताप बढ़ाने पर बढ़ता है और ताप घटाने पर घटता है। दूसरा है कि माध्यम में ध्वनि का वेग आर्द्रता या नमी बढ़ाने पर बढ़ता है तथा घटाने पर घटता है। तो दोनों चीज़ें हैं, ताप बढ़ाने पर ध्वनि का वेग बढ़ जाता है और घटाने पर घट जाता है, लेकिन माध्यम में ध्वनि का वेग आर्द्रता बढ़ाने पर बढ़ता है तथा घटाने पर घटता है। दाब का ध्वनि वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। किसी माध्यम का दाब बढ़ा दिया जाए या घटा दिया जाए तो उससे ध्वनि की गति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये आगे हम ये देखेंगे कि कई ध्वनियों में ऊर्जा की मात्रा अधिक होती है, कई ध्वनियों में ऊर्जा की मात्रा कम होती है। इस गुण को ध्वनि की प्रबलता कहते हैं। ध्वनि की प्रबलता को डेसिबल में मापते हैं। यदि किसी ध्वनि की प्रबलता 60 डेसिबल से अधिक है तो उसे ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। सामान्य फुसफुसाहट 20 डेसिबल होती है। तो इम्पॉर्टेंट है ध्वनि की, जिन ध्वनियों में ऊर्जा की मात्रा अधिक होती है और कुछ ध्वनियों में ऊर्जा की मात्रा कम होती है, ध्वनि के इस प्रबलता को, ध्वनि के इस गुण को प्रबलता कहते हैं और प्रबलता को डेसिबल में मापते हैं। यानी कि ध्वनि की तीव्रता मापने की इकाई डेसिबल है। यदि किसी ध्वनि की प्रबलता 60 डेसिबल से अधिक है तो उसे ध्वनि प्रदूषण कहते हैं और 60 डेसिबल से अधिक को ध्वनि प्रदूषण, लेकिन सामान्य फुसफुसाहट 20 डेसिबल तक होता है। तो सामान्य ध्वनियाँ ऐसे जो होती हैं ये 30 से 40 होती हैं, जो हम सामान्य बातचीत में यूज करते हैं। तो दोस्तों ये था सामान्य विज्ञान का भाग, जिसमें हमने देखा तरंग गति और ध्वनि से संबंधित कुछ अवधारणाएं और इनसे संबंधित प्रश्न। आप इसको ध्यान से देखिए और तैयार कर सकते हैं। बीच में मैंने एक प्रश्न पूछा है कि ब्रह्मोस की गति, जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो कैसी है, सबसोनिक है, सुपरसोनिक है या हाइपरसोनिक। तो कमेंट बॉक्स में आप इसका उत्तर दे सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।